इतिहास ये सीखने के लिए होता है कि क्या गलतियां हुई और आगे क्या नहीं होना चाहिए। कि जिन भी धर्मों ने दूसरे धर्मों के पूजा स्थल तोड़े वो एक अपराध था और उन अपराधों को दोहराया नहीं जाना चाहिए। लेकिन हालत यह है कि आज एक बार फिर पूजा स्थलों को तोड़कर कुछ और बनाने की जो जिद है वो उन अपराधों को लगातार आगे बढ़ाने का काम कर रही। चीख पुकार मच रही है। कभी कहा जा रहा है ताजमहल में खुदाई करो, कभी कहा जा रहा है लाल किले में खुदाई करो, कभी कहा जा रहा है कहीं खुदाई करो। बुलडोजर को सत्ता का प्रतीक बना दिया गया है। अगर हम कुछ बनाने की जगह खोदने में पागल होते रहे तो एक दिन इस देश में इतने गड्ढे हो जाएंगे कि उसमें वो भी गिरेंगे जो खुदाई की वकालत कर रहे हैं और वो भी गिरेंगे जो इसका विरोध कर रहे हैं। देश जो आगे बढ़ना चाहता है वो इन खड्डों में, इन गड्ढों में उलझ कर रह जाएगा। नमस्कार, molitics इंडिया के इस एपिसोड में आपका स्वागत है और हम बात करने वाले हैं आज gyanvapi masjid को लेके। नाम जाना पहचाना हो गया है, चारों तरफ सोशल मीडिया से लेके मेन स्ट्रीम मीडिया में इसकी चर्चा है। नई नई बातें रोज निकल के आती हैं, जो चीज़ें कोर्ट में सबमिट होती हैं वो कोर्ट में पहुंचने से पहले मीडिया में पहुंच जाती हैं और एक पूरे देश में एक ऐसा माहौल बना है जिसमें gyanvapi masjid को लेकर लगातार चर्चा हो रही है। आज जो हम बात करेंगे उसमें थोड़ी सी इतिहास की बात करेंगे, थोड़ा वर्तमान जो विवाद है वो कहां तक जाता है, किस चीज़ को लेकर है उस पर बात करेंगे और थोड़ी बातें इसके साथ और जोड़कर करेंगे। दरअसल बाबरी मस्जिद वाला जो पूरा मामला हुआ और उसके बाद कोर्ट का जिस तरह से फैसला आया उसने एक नई तरह की राजनीति के लिए रास्ता खोल दिया। वो राजनीति ये थी कि सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के लिए लगातार जो देश में धार्मिक स्थान है, खासतौर पे मुसलमानों के धार्मिक स्थान है, उन पे सवाल उठाया जाए। और आपने देखा कि सवाल केवल gyanvapi पे नहीं उठा, मथुरा पे भी उठा, लाल किले पर भी उठा, ताजमहल पर भी उठा और इस तरह की तमाम सारी बातें हुई। आज हम gyanvapi को लेकर देखते हैं कि सवाल क्या है। कहा यह जा रहा है कि gyanvapi मूलतः एक मंदिर था जिसको तोड़कर मस्जिद बनाई गई और यह कहा जा रहा है कि जो आ, उसके सामने वजूखाना है उसमें जो shivling मिला है, उनके हिसाब से क्लेम किया जा रहा है कि shivling है, वो इस बात को सिद्ध करता है कि वहां एक मंदिर था। देखिए, इतिहास एक ऐसी चीज है जिसमें अगर आप तलाशने जाएंगे तो पता नहीं क्या क्या मिलेगा। मंदिरों को तोड़ने की बात, बौद्ध मठों को तोड़कर मंदिर बनाने की बात, बौद्ध मठों को खानकाह में तब्दील करने की बात, और अगर यरूशलेम का इतिहास आप उठाकर देख लेंगे तो कितनी बार मस्जिदों को चर्चों में, चर्चों को मस्जिदों में, इन दोनों को यहूदियों के प्रार्थना स्थल में बदलने की चीजें हुई हैं।
थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा होता क्यों था। मैं आपको उदाहरण देता हूं, काफी पुराना, कश्मीर के एक राजा हर्ष का। हर्ष का जिक्र कल्हण की राजतरंगिणी में आया है। राजतरंगिणी से आप सब लोग परिचित हैं। राजाओं का इतिहास है जिसको कल्हण पंडित ने लिखा था, जो मूलतः संस्कृत में लिखा गया। बाद में जवाहरलाल नेहरू ने उसका अंग्रेजी में अनुवाद कराया, साहित्य अकेडमी से आया। उसके पहले भी उसके दो अनुवाद हो चुके थे। कल्हण जो है राजतरंगिणी में राजा हर्ष की बात करते हैं और राजा हर्ष के बारे में ये बताते हैं कि बौद्ध मठों और मंदिरों दोनों की उसने लूटपाट की थी। अब सुन के किसी को भी आश्चर्य हो सकता है कि राजा हर्ष नाम से ही लगता है कि हिंदू राजा है, आखिर उसने मंदिर क्यों लूटा? जब आप आगे पढ़ते हैं कल्हण को तो कल्हण बताते हैं कि मंदिरों को इसलिए लूटा गया क्योंकि उसमें सोने के पत्थर लगे थे, जो उनकी दानशालाएं होती थीं, दान पात्र होते थे, उसमें बहुत सारा सोना भरा हुआ था, मंदिरों के अंदर बहुत सारी संपत्ति थी। और राजा हर्ष ने जिस तरह की नीतियां अपनाई थी उसमें उसको आर्थिक संकट आते रहते थे, जिसको पूरा करने के लिए उसने मंदिरों को लूटा। अब आप देखिए आठवीं नौवीं दसवीं सदी के जमाने में जो ये घटना हुई, अगर उसको वर्तमान के हिसाब से हम एनालाइज करना शुरू करेंगे तो ये बड़ी भयानक रचना होगी। कहा जाएगा कि वो शायद हिंदू विरोधी था। लेकिन मंदिरों का जो स्वरूप हमारे समय में रह गया है वो इतिहास में भी हो ऐसा जरूरी नहीं है। खासतौर पे एक बात समझनी चाहिए कि बहुत सारे जो मंदिर थे वो राजाओं के अपने मंदिर हुआ करते थे, राज परिवार के मंदिर हुआ करते थे। और जो राज परिवार के मंदिर थे वो दो चीजों के सूचक थे। पहला तो राजा की अपनी प्रतिष्ठा की। आप जानते हैं राजा जब युद्ध जीत कर आते थे या युद्ध के लिए जाते थे तो जो अपने निजी मंदिर हुआ करते थे, जो अपने राज्य के देवता हुआ करते थे, उन देवताओं की पूजा करते थे। और जब लौट कर युद्ध जीत कर आते थे तो युद्ध जीतने का पूरा का पूरा श्रेय जो है वो अपने मंदिर के राजा को दिया करते थे। दूसरा, उन मंदिरों में संपत्ति बहुत हुआ करती थी। जो राजपुरोहित हुआ करता था वो एक बेहद प्रभावशाली और संपत्ति संपत्ति वाला व्यक्ति होता था। तो ये मंदिर एक तो राज्य की अथॉरिटी के प्रतीक थे और दूसरा राज्य की संपत्ति के प्रतीक थे। इसीलिए जब दूसरा राजा उनके राज्य को जीतता था तो राजा को तो वो गुलाम बनाता था या मारता था या गिरफ्तार करता ही था, साथ में राजा की जो अथॉरिटी थी, यानी वो देवता जिसके बारे में उस राज्य में ये विश्वास था कि वो राजा को सारी विजय दिलाता है या जिसका हाथ राजा के पीछे है, उसको नष्ट करके अपना जो देवता होता था उसकी मूर्ति स्थापित करता था या उसकी मंदिर बना उसका मंदिर बनाता था, यानी और साथ में उसके मंदिर में जो धन संपत्ति होती थी उसकी लूट भी करता था। रिचर्ड एटन ने बहुत डिटेल में अपनी किताब में मध्यकाल में जिस तरह के मंदिरों की लूटपाट हुआ करती थी उस पर बात की है।
उनके यहां से मैं कुछ उदाहरण आपको देना चाहता हूं। एटन बताते हैं कि छह सौ बयालीस ए डी में पल्लव किंग एक थे नरसिंह वर्मन, नरसिंह वर्मन प्रथम, उन्होंने चालुक्य कैपिटल जो थी, चालुक्य राजाओं का जो राजाओं की जो राजधानी थी वातापी, वहां से एक गणेश की जो प्रतिमा थी उसको लूटा। पचास साल बाद एक और घटना घटी। चालुक्य जो थे उन्होंने उत्तर भारत में हमला किया और वहां की जो ताकतें थी, वहां की जो सत्ताएं थी, वहां की सत्ताओं का जो मंदिर था उससे गंगा और यमुना की मूर्ति को लूटा। आठवीं सदी के बारे में वो बताते हैं कि ललितादित्य जो कश्मीर के महान राजा थे, जिन्होंने बंगाल तक पर कब्जा कर लिया था और अपना देवता वहां पर स्थापित किया था, जिसको विष्णु वैकुंठ की मूर्ति वहां पर स्थापित की थी, बताते हैं कि बंगाली जो ट्रूप्स थी, बंगाली सेनाएं थीं, उन्होंने जब बदला लिया, ललितादित्य की सेना को वहां पर हराया, तो उसके बाद उन्होंने उनकी जो मूर्तियां वहां पर स्थापित की थी उनको तोड़कर अपनी मूर्तियां लगाई। ऐसे ढेर सारे उदाहरण वो देते हैं। राष्ट्रकूट राजा थे गोविंद तृतीय, उनके बारे में बताते हैं कि जब कांचीपुरम को उन्होंने कब्जा किया तो वहां जो देवताओं की मूर्तियां थीं, जो आमतौर पर माना जाता है कि बुद्ध की प्रतिमाएं थीं, उनको नष्ट किया। और ऐसे ढेर सारे उदाहरण आपको इतिहास में मिलते हैं। लेकिन होता यह है कि जब हिंदू राजा के बारे में ऐसी कोई घटना आती है तो आप उतने संवेदित नहीं होते हैं। जब मुस्लिम राजाओं की बात आती है तो आपकी संवेदना ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि मामला हिंदू मुस्लिम का हो जाता है। जहां तक बनारस का सवाल है, एक बात तो बहुत साफ साफ समझना चाहिए कि अगर कोई ये कह रहा है कि बनारस में कभी कोई मंदिर नहीं टूटा तो वो एक अलग तरह का झूठ बोल रहा है। मध्यकाल में जिस तरह का माहौल था उसका असर बनारस पर भी पड़ा, क्योंकि बनारस एक प्रमुख धार्मिक नगरी थी, ढेर सारे मंदिर थे वहां पे, तो बनारस में भी इसका असर पड़ा और बनारस में भी बार बार मंदिर टूटे हैं, मस्जिदें बनी हैं, फिर मंदिर बने हैं, इस तरह की चीजें हुई हैं। लेकिन जब आप इसको इस तरह से दिखाते हो कि सिर्फ बनारस में मंदिर टूटे या सिर्फ मंदिर टूटे, तो आपका उद्देश्य थोड़ा गड़बड़ होता है, जिस पर हम बात करेंगे अभी बनारस के इतिहास पर। कहा जाता है सबसे पहले जो वहां मंदिर टूटा वो ग्यारह सौ बानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक, जो गुलाम वंश का शासक था, उसने, उसका एक सिपह सालार था जिसने सबसे पहले ग्यारह सौ बानवे में मंदिर तोड़ा और उसके तुरंत बाद इसको दोबारा से बनाने की कोशिशें शुरू हो गईं। उसके बाद जो घटना है वो मजेदार है कि पंद्रह सौ पचासी में नारायण भट्ट थे वहां पर, उन्होंने अकबर के निर्देश पर, शहंशाह अकबर के निर्देश पर एक भव्य मंदिर का निर्माण किया। यहां एक सेकंड रुककर यह समझ लेना चाहिए कि अकबर का समय आते आते जब मुगल साम्राज्य स्थिर हो जाता है तो अकबर लगातार ये कोशिशें करता है कि देश में ऐसी नीतियां बने, देश में ऐसा शासन चले कि दोनों धर्मों के बीच में जो दूरियां आ गई हैं वो दूरियां कम हों। ये जरूरी इसलिए था कि अब वो बाहर से आया हुआ हमलावर बाबर नहीं था जिसको सारे जीवन अपने अपना राज्य स्थापित करने या विरोधियों को हराने में लगाना पड़े। न तो वो हुमायूं था जिसको गद्दी पर बैठने से पहले ही तमाम सारे विरोध बर्दाश्त करने पड़े। अकबर का समय आते आते शुरुआती कुछ सालों के बाद भारत में मुगल राज्य पहली बात स्थापित हो गया था। दूसरा, जो मुगल थे उनका भारतीयकरण होना शुरू हो गया था, भारतीय परिस्थितियों में वो पूरी तरह से रच बस गए थे। इसीलिए आप देखते हैं, चाहे दीन इलाही की बात हो या बाकी सारी बातें हों, इसी के साथ साथ अकबर ने एक आदेश, शाही आदेश जारी किया था कि किसी भी तरह से किसी मंदिर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। और अपनी इसी योजना के तहत, अपने इसी विचार के तहत, जो मंदिर काशी विश्वनाथ का जो मंदिर कुतुबुद्दीन ऐबक ने तुड़वाया था या तोड़ा था, उस मंदिर को फिर से निर्माण करने का आदेश दिया अकबर ने, और नारायण भट्ट ने वहां पर एक भव्य मंदिर तैयार कराया। फिर कहा जाता है कि औरंगजेब के समय में फिर से मंदिर तोड़ा गया। हालांकि औरंगजेब के अलग अलग तरह के शाही फरमान मिलते हैं। एक शाही फरमान मिलता है जिसमें ये लिखा हुआ है कि बनारस में किसी तरह के मंदिर को कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए, साथ में उसके ये जोड़ा हुआ है कि नए मंदिर भी ना बनाए जाएं। एक फरमान मिलता है जिसमें वो मंदिर को खंडित करने की बात करता है। ये सारी चीजें वहां पर हैं। अब जो मंदिर को खंडित करने वाला फरमान है, जो इस फरमान के कुछ साल बाद आया था कि कोई मंदिर ना तोड़ा जाए, आखिर वो क्यों आया होगा और वो बनारस स्पेसिफिक था, क्यों आया होगा, इसको लेकर इतिहासकारों में अलग अलग बातें हैं। एक बात यह कही जाती है कि बनारस के जो पंडित थे, बनारस के जो लोग थे, उन्होंने शिवाजी के भागने में मदद की थी। देखिए, एक बात मैं आपको बहुत साफ साफ समझा दूं, और इतिहास अगर आप जरा सा भी पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि मध्यकाल में चाहे मुगल हो, चाहे दूसरे लोग हों, चाहे हिंदू राजा हो, अगर सबसे बड़ा कोई अपराध था तो वो विश्वासघात था। आप अगर रिचर्ड एटन वाली किताब पढ़ेंगे या और भी किताबें हैं तो आप पाएंगे कि मुगल बादशाहों के समय में जो हिंदू सिपा सलार थे, राजपूत सिपा सलार थे, सबने शानदार मंदिर अपने यहाँ बनवाए थे। आ, उसके लिए उनको कई बार आर्थिक सहायता मिली थी, बाकी सारी चीजें थी। लेकिन जिन लोगों ने गद्दारी की या जिनके ऊपर यह शक हुआ कि वो विश्वासघात कर रहे हैं, उनको मार तो दिया ही गया, उनके महल तोड़ दिए गए, उनके उन्होंने जो मंदिर बनवाए थे वो सारे तोड़ गए। जबकि जिन लोगों ने इस तरह का विश्वासघात नहीं किया या जहां इस तरह की राजनीति नहीं थी, वहां मंदिरों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया। यहां रुक कर आप एक एग्जाम्पल देख देख सकते हैं खजुराहो का। प्राचीन काल से बने हुए खजुराहो के मंदिरों को किसी ने नुकसान नहीं पहुंचाया। क्यों? क्योंकि जिन राजाओं ने वो मंदिर बनवाए थे, जिन राजाओं के पुरखों ने वो मंदिर बनवाए थे, बाद में उन्होंने ही मंदिर को डिसोन कर दिया। तो वो किसी राज्य की या किसी योद्धा की प्रॉपर्टी नहीं रहे, वो आम प्रॉपर्टी बन गए, इसलिए उसकी तरफ किसी का नजर नहीं गई और उसको कभी नुकसान नहीं पहुंचाया गया। तो बनारस वाले मंदिर की कहानियों में कई सारी कहानियां आती हैं। एक कहानी तो मैंने आपको बताया कि जिसमें कहा जाता है कि शिवाजी को भागने में उन्होंने मदद की और इससे नाराज होकर औरंगजेब ने यह स्टेप लिया।
दूसरा वो कहानी कही जाती है जिसमें पंडों पर एक आरोप लगा बलात्कार का, जिसको चलते बहुत तमाशा हुआ और फिर उस मंदिर को तोड़वाने की बात हुई, और इस तरह की कई सारी कहानियां कही जाती हैं। अलग अलग लोगों ने अलग अलग समय पर ये कहानियां बताई हैं और इनको पुष्ट करने के लिए हमारे पास कोई बहुत आ, सबूत नहीं मिल सकते इतिहास से। आमतौर पर यह माना जाता है कि शिवाजी वाली जो घटना थी जिसमें शिवाजी को भागने में मदद की थी और जिसके पुष्ट ऐतिहासिक साक्ष्य है, उसके चलते वहां के मंदिर को तोड़ा गया। इस जगह पे जो पहला दंगा हुआ था ये मार्जिया कैसोलारी ने रिकॉर्ड किया। अठारह सौ नौ में वहां पर एक पहला दंगा बनारस में हुआ था, जब एक मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया में लाट भैरव के आसपास gyanvapi masjid और काशी विश्वनाथ मंदिर जो है उसके बीच में एक हनुमान मंदिर बनाने की कोशिश शुरू हुई, तो वहां पर एक दंगा हुआ था अठारह सौ नौ में पहली बार। और उसके बाद तो हम देखते हैं कि कई दंगे होते हैं और अभी कुछ दिनों पहले मेरे ख्याल से दो हज़ार दस या बारह में वो शिवा शिवजी यात्रा निकालने के सिलसिले में वहां पर फिर से एक दंगे जैसी स्थिति बन गई थी। यानी ये लंबे समय से विवाद में रहा है। काशी विश्वनाथ के पुनर्निर्माण का आप जानते हैं, अहिल्याबाई होलकर के समय में आ, कोशिश हुई और उस समय ये इस मंदिर का पुनर्निर्माण हुआ। तो ये मोटा मोटी कहानी मैंने आपको gyanvapi masjid के इतिहास की बताई। अब उस मस्जिद को लेके कुछ नए सवाल उठे हैं। जैसे पहला सवाल तो शिवलिंग को लेके उठा। वजूखाने में जो आकृति मिली कहा गया यह शिवलिंग है। देखिए, शिवलिंग की एक स्टैंडर्ड आकृति होती है। आप सबने मंदिरों में और बाकी जगहों पर ढेर सारे शिवलिंग देखे होंगे और उसके साथ अगर इस आकृति को मिलाकर देखें तो यह शक होना वाजिब है कि ये आकृति जो है वो शिवलिंग है कि नहीं है। लेकिन इस प्रश्न को खास तौर पे पुरातत्व और प्राचीन इतिहास के जो विद्वान हैं उनके लिए छोड़ देना चाहिए कि वो देखें कि वो आकृति जिन चीज़ों से बनी है, वो आकृति जैसी है जिस रूप में पाई गई है, वो शिवलिंग हो सकता है या नहीं। लेकिन कुछ सवाल जो किए गए, खास तौर पे मतलब सोशल मीडिया पर जो सवाल उठे वो बड़े मजेदार है। जैसे कहा गया कि फव्वारा कैसे हो सकता है, औरंगजेब के समय में तो लाइट थी ही नहीं, मुगलों के समय में लाइट थी ही नहीं, तो फव्वारा कैसे हो सकता है। दरअसल ये जो है वो इतिहास छोड़ दीजिए, कम पर्यटन होने से भी इस तरह की चीज़ दिमाग में आती है। जब आप ज़्यादा घूमे नहीं होते हैं, मैं ये मुहावरा उपयोग नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन जब आप कुएं के मेढक होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आती हैं। ऐसे तमाम लोगों को मैं इन्वाइट करना चाहता हूँ कश्मीर, जहां पर मुगल गार्डन्स हैं और जहां पर बेहतरीन फव्वारे बने हुए हैं। एक दो नहीं, लाइन से आपको तीस चालीस फव्वारे बने हुए अलग अलग लेवल पे मिल जाएंगे। ये सारे फव्वारे शाहजहां के टाइम के आसपास बने हुए हैं और उस समय तो लाइट किसी हाल में नहीं थी, वो तो औरंगजेब से बहुत पहले का था। तो ये फव्वारे कैसे बन गए? जब लाइट नहीं थी तो भी अपने तरह का विज्ञान था, जिसमें पानी को कुछ ऐसे तरीके से वहां से गुजारा जाता था पतले पाइप्स के जरिए, प्रेशर बना के और बाकी सबसे कि उस जगह पर वो पानी फव्वारों में बाहर निकल पड़ता था। और ये सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं हुआ है, इटली में एक से एक खूबसूरत फव्वारे लाइट के आने से पहले बने हैं, फ्रांस में बने हैं कई सारे फव्वारे, और भी दुनिया में बहुत सारी जगहों पर फव्वारे बने हैं। जिस तरह से महलों में आप जाते हैं और आपको पता चलता है कि हवा की गति को नियंत्रित करके या हवा को रूट करके ऐसा बनाया जाता था कि कई सारे पंखे अपने आप चलते थे या कई सारी जगहें जो हैं वो इतनी ठंडी होती हो जाती थीं जितनी आज कूलर और ए सी में नहीं होती हैं, वैसे ही फव्वारों की भी अपनी टेक्निक डेवलप की गई थी। और जैसा मैंने बताया कि कश्मीर के मुगल गार्डन से लेके और भी बहुत सारी जगहों पर ऐसे फव्वारे पाए जाते। तो मैं ये दावा नहीं कर रहा कि वो फव्वारा है कि shivling है, क्योंकि वो मेरा क्षेत्र नहीं है और मैंने उसको देखा भी नहीं है नज़दीक से, करीब से, सिर्फ तस्वीरों में देखा है। लेकिन ये कहना कि आखिर फव्वारा कैसे हो सकता है वो, क्योंकि लाइट नहीं थी, ये अपने आप में बड़ा मूर्खतापूर्ण सवाल है। दूसरा उठाया जा रहा है कि भाई gyanvapi मंदिर कैसे उसका नाम हो गया। कहा जा रहा है कि gyanvapi तो संस्कृत का शब्द है, किसी मस्जिद का नाम gyanvapi कैसे हो जाता है। तो ये बात बिल्कुल सही है कि gyanvapi जो है वो संस्कृत का शब्द है। ज्ञान मतलब ज्ञान और वापी मतलब आप समझिए कुआं या कूप, तो ज्ञान का कूप जहां पे हो उसको gyanvapi कहा जाता है। लेकिन जब आप इतिहास पलटना शुरू करते हैं तो अठारह सौ तीस में जेम्स प्रिंसेप का एक यात्रा विवरण मिलता है, बनारस इलस्ट्रेटेड। इसमें उस मस्जिद को gyanvapi नहीं कहा गया है, आलमगीर मस्जिद कहा गया है। इसके अलावा भी इतिहास में तमाम सारे स्रोत मिलते हैं जहां पर उसको आलमगीरी मस्जिद या आलमगीर मस्जिद कहा गया है। दो हज़ार आठ में जो कुबेरनाथ शुक्ल की किताब आई है वाराणसी वैभव, उसमें भी उसको आलमगीर मस्जिद कहा गया है। असल में समझ में यह आता है कि चूंकि वो gyanvapi के करीब थी इसलिए उसको gyanvapi वाली मस्जिद कई लोग कहकर बुलाते थे। कई सारे ऐसे उदाहरण मिले हैं जहां पर उसके लिए gyanvapi वाली मस्जिद कहा गया है और बाद में कालांतर में वाली हट गया और वो सिर्फ gyanvapi masjid के नाम से जानी जाती रही। और औरंगजेब के समय में बनी बहुत सारी मस्जिदों को आलमगीर मस्जिद कहा जाता, आलमगीर औरंगजेब के लिए उपयोग किया जाता था। तो यह कतई संभव है कि उस समय उसका नाम आलमगीरी मस्जिद ही रखा गया हो, लेकिन gyanvapi के करीब होने के कारण वो धीरे धीरे उसको स्थानीय लोग gyanvapi वाली मस्जिद कहने लगे हों और बाद में फिर उसका नाम में से वाली हट गया हो और gyanvapi masjid रह गया हो। असल में सारा मामला क्या है, इतिहास में जाके इतिहास को सुधारा नहीं जा सकता। आपको एक उदाहरण देता हूं। जब मैं एक किताब का अनुवाद कर रहा था, शांतिमय रे की किताब है आजादी की लड़ाई में भारतीय मुसलमान, तो मैंने कई तथ्य पाए जिसमें से एक तथ्य था कि गोरखपुर शहर का जो कोतवाली है वो कोतवाली अठारह सौ सत्तावन में एक मुस्लिम जमींदार थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह में साथ दिया था, उनके घर को पूरी तरह से जमींदोज किया गया और उनके घर को जमींदोज करके उसके ऊपर कोतवाली बना दी गई। साथ ही मैंने एक जगह पाया पढ़ते हुए कि कानपुर पर जब आक्रमण किया अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के दौर में, नाना नाना साहब को हराया वहां पे, तो वहां एक हनुमान मंदिर था, उस हनुमान मंदिर को ध्वस्त कर दिया। उदाहरण ढूंढते जाइए, उदाहरण आपको मिलते जाएंगे। हर घर के नीचे आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा अगर ऐसे उदाहरण ढूंढना आप शुरू करेंगे तो। क्या हर घर तुड़वा के आप पूरे देश को वैसा बना देंगे जैसा ये देश अठारह सौ सत्तावन में या सत्रहवीं सदी में या सोलहवीं सदी में या पंद्रहवीं सदी में था? क्या इतिहास में ऐसे सुधार किए जा सकते? और अगर इतिहास में ऐसे सुधार हम करेंगे तो भविष्य कैसा होगा, ये आप खुद सोच सकते हैं। आप यहां से उठा के पूरी दुनिया का इतिहास देख लीजिए। एक दौर था जब नए धर्म बने थे, उनको खुद को स्थापित करना था। उसका एक ही तरीका था कि जो पुराने धर्म के लोग हैं उनको कन्वर्ट किया जाए। और धर्मों ने हाथ में तलवार लेकर तमाम लड़ाइयां लड़ी, एक और दूसरा ये कि बहुत सारे ऐसे बादशाह और ऐसे राजा और महाराजा थे जिन्होंने अपने शोषण से ध्यान हटाने के लिए, युद्धों के लिए, लोगों को प्रेरित करने के लिए धर्म का इस्तेमाल किया और इस तरह के तमाम सारे काम किए। ये सारा कुछ हुआ। मैं आपको बताऊं कि बौद्धों के स्तूपों के साथ क्या क्या हुआ है, अगर आप उसको पढ़ना शुरू करेंगे तो आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे। मैं राहुल सांकृत्यायन की जीवन यात्रा पढ़ रहा था और मुझे पता यह चला कि बद्रीनाथ का मंदिर जो इतना पवित्र है हिंदुओं के लिए, उसके बारे में राहुल सांकृत्यायन की मान्यता यह थी कि वो कोई बौद्ध मंदिर था। कश्मीर में तो ऐसे बहुत सारे मंदिर मिले हैं और ऐसी बहुत सारी संरचनाएं मिली हैं जहां बौद्ध मंदिरों को तोड़कर संरचना बनाई गई है। ये सारा कुछ इतिहास में हुआ है, कोई दोष मुक्त नहीं हो सकता। लेकिन अगर उसके आधार पर हम वर्तमान की पुनर्रचना करना शुरू कर देंगे तो यकीन जानिए कि हमारा भविष्य जो है वो बहुत भयानक होने वाला है। शायद यही वजह थी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा देश आजाद हुआ तो एक कानून बनाया गया धार्मिक स्थलों के मामले में कि धार्मिक स्थल जो हैं, जैसे हैं, जहां हैं, उनको वैसे ही रहने दिया जाएगा, उसमें आगे कोई तोड़फोड़ या परिवर्तन नहीं होगा। और उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको फिर से रिवाइज करके और मजबूत कानून बनाया गया। मैं उस कानून से एक धारा पढ़ देता हूं, तीन नंबर की जो धारा है उसकी, वो कहती है bar of conversion of places of worship, यानी पूजा के स्थलों पर जो का जो परिवर्तन है उस पर रोक। No person shall convert any place of worship of any religious denomination or any section thereof into a place of worship of a different section of the same religious denomination or of a different religious nomination or any section thereof। ये मंदिर को तोड़ के मस्जिद बनाने या मस्जिद को तोड़ के मंदिर बनाने को तो छोड़ दीजिए, एक मंदिर को तोड़ के दूसरा मंदिर बनाने की भी अनुमति नहीं देती।
क्योंकि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ और हमने एक लोकतांत्रिक देश बनाने का निर्णय लिया, तो उस समय सरकार ने यह फैसला किया या संविधान ने यह अधिकार दिया या संविधान ने यह व्यवस्था दी कि सभी धर्मों को सम्मान मिले, किसी धर्म के प्रति पक्षपात न हो, किसी धर्म के प्रति विरोध न हो। लेकिन आज जब पूरी राजनीति को धर्म केंद्रित कर दिया गया है, दिन भर टीवी चैनल से लेकर अखबार में सिर्फ धर्म की बहस चल रही है, तो ये जो तमाम मंदिरों का मामला, ताजमहल का मामला, लाल किले का मामला, ये सारा कुछ जो उठाया जा रहा है वो सब कुछ सिर्फ दो उद्देश्यों से उठाया जा रहा है। पहला, सांप्रदायिक राजनीति को लगातार जिंदा रखना, धार्मिक ध्रुवीकरण को लगातार बढ़ाते रहना, और दूसरा जो आर्थिक तबाही मची है देश में, महंगाई जिस तरह से है, बेरोजगारी जिस तरह से है, गरीबी जिस तरह से है, जिस तरह से रुपया जो है वो रोज गिरने के नए रिकॉर्ड बना रहा है, इन सब से लोगों का ध्यान हटाने के लिए, उनको लगातार धार्मिक राजनीति में उलझाए रखने के लिए। इतिहास ये सीखने के लिए होता है कि क्या गलतियां हुई और आगे क्या नहीं होना चाहिए। हमें सीखना चाहिए कि जिन भी धर्मों ने दूसरे धर्मों के पूजा स्थल तोड़े वो एक अपराध था और उन अपराधों को दोहराया नहीं जाना चाहिए। लेकिन हालत यह है कि आज एक बार फिर पूजा स्थलों को तोड़कर कुछ और बनाने की जो जिद है वो उन अपराधों को लगातार आगे बढ़ाने का काम कर रही। चीख पुकार मच रही है। कभी कहा जा रहा है ताजमहल में खुदाई करो, कभी कहा जा रहा है लाल किले में खुदाई करो, कभी कहा जा रहा है कहीं खुदाई करो। बुलडोजर को सत्ता का प्रतीक बना दिया गया है। तो बस इतना ही कहना है कि अगर पूरे देश में इस तरह से खुदाई चलती रही, अगर हम कुछ बनाने की जगह खोदने में पागल होते रहे, तो एक दिन इस देश में इतने गड्ढे हो जाएंगे कि उसमें वो भी गिरेंगे जो खुदाई की वकालत कर रहे हैं और वो भी गिरेंगे जो इसका विरोध कर रहे हैं। देश जो आगे बढ़ना चाहता है वो इन खड्डों में, इन गड्ढों में उलझ कर रह जाएगा। शुक्रिया।